लोग सभा के स्पीकर आदर्डे श्री ओम बिरला जी, राज सभा के उपसभापती, श्री हरिवांश जी, मानिय साउसत्गाण, सभी बरिष्ट जनप्रतिनिदी, विशिष्ट अतिधी, अन्य सभी महानुभाव, और मेरे प्यारे देश वास्यों, हर देश की विकास यात्रा में कुछ पल ऐसे आते हैं, जो हमेशा के लिए अमर हो जाते हैं, कुछ तारीक हैं, समय के ललाट पर इतिहास का अमीट हस्ताक्षर बन जाती हैं, आज 28 मैं, 2023 का ये दीन, ऐसा ही शुब अवसर है, देश आज़ादी के 75 बर्ष होने पर अमरित महोत्सों बना रहा है, इस अमरित महोत्सों में भारत के लोगों ने अपने लोक्तंत्र को सौंसत के इस नए भवन का उपहार दिया है, आज सुब्य ही सौंसत भवन परिशर में सर्वपंथ प्रार्थना हुई है, मैं सभी देश वासियों को भारतिय लोक्तंत्र के इस स्वनिम ठ्षन की बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ, साथियों, ये सिर्फ एक भवन नहीं है, 140 करोड भारत वासियों की आकांशाओं और सपनों का प्रतिमिम्ब है, ये विश्व को भारत के द्रड संकल्प का संदेश देता हमारे लोक्तंत्र का मंदीर है, ये नया समसद्भवन योजना को यथार्थ से, नीती को निर्मान से, इच्छा शक्ती को क्रिया शक्ती से, संकल्प को सिद्धी से जोड़ने वाली एहम कड़ी साबित होगा, ये नया भवन हमारे स्वातंत्रता सेनानियों के सपनों को साकार करने का माध्यम बनेगा, ये नया भवन आत्म निर्वर भारत के सुर्यों दैका साक्षी बनेगा, ये नया भवन विश्षिज भारत के संकल्पों की सिद्धी होते हुए देखेगा, ये नया भवन नूतन और पुरातन के सह अस्तित्व का भी आदर्शा है, साथ्यों नए रास्तों पर चल कर ही नए प्रतिमान गड़े जाते हैं, आज नया भारत नए लक्ष तै कर रहा है, नया रास्ते गड़ रहा है, नया जोश है, नया उमंग है, नया सफर है, नयी सोच है, दिशा नहीं है, दरश्टी नहीं है, संकल्प नया है, विश्वास नया है। और आज, आज फिर एक बार, पूरा विश्वा, भारत को, भारत के संकल्प की दढ़ता को, भारत वासियों की प्रकरता को, भारतिय जनशक्ति की जिजी विशा को, आदर और उमीद के भाव से देख रहा है। जब भारत आगे बढ़ता है, तो विश्वा आगे बढ़ता है। संसत का ये नया भवन, भारत के विकास से, विश्व के विकास का भी आहवान करेगा। साथियों, आज इस आइतिहासिक अउसर पर, कुछ देर पहले, संसत की इस नई इमारत में, पवित्र सेंगोल की भी स्थापना हुई है। महान चोल साहराज्य में, सेंगोल को कर्तव्य पत्का, सेवा पत्का, राष्ट्र पत्का प्रतीक माना जाता था। राजा जी और आदिनम के संतों के मार दर्सन में, यही सेंगोल सत्ता के हस्तांतरन का पत्क बना था। तमिल नाडू से विशेश तोर पर आए हुए आदिनम के संत। आज सुबह संसद भवन में हमें आशिरवाद देने उपस्तित हुए थे। मैं उन्हें पुना स्रद्धापुरवक नमन करता हूँ। उनके ही मार दर्शन में लोक सभा में यह पवित्र सेंगोल स्थापित हुआ है। पिछले दिनों मिडिया में इसके इतिहास से जुड़ी बहुत सारी जानकारी उजागर हुई है। मैं उसके विस्तार में नहीं जाना चाहता हूँ। लेकिन मैं मानता हूँ यह हमारा सोभाग्य है कि इस पवित्र सेंगोल को हम उसकी गरिमा लोटा सके है। उसकी मान मर्यादा लोटा सके है। जब भी इस संसद्धवन में कारवाई शुरू होगी इस एंगोल हम सभी को प्रेणा देता रहेगा। साथियों भारत एक लोगतंत्रिक रास्त्र ही नहीं बलकि लोगतंत्र की जननी भी है। मदर अब डेमोक्रेसी भी है। भारत आच वैश्वीक लोगतंत्र का भी बहुत बड़ा आधार है। लोगतंत्र हमारे लिए सिर्फ एक व्यवस्ता नहीं एक संसकार है। एक विचार है। एक परंपरा है। हमारे वेद हमें सभाओं और समित्यों के लोगतंत्रिक आदर सिखाते हैं। महाभारत जैसे ग्रंतों में गणों और गणतंत्रों की ववस्ता का उलेक मिलता है। हमने वैशाली जैसे गणतंत्रों को जी कर दिखाया है। हमने भगवान बस्वेस्त वरके अनुपव मंटपा को अपना गवरों माना है। तमिल नाडू में मिला नौसो इस्वी का सिलालेक आज भी हर किसी को हरान कर देता है। हमारे लोग हमारा लोगतंत्र ही हमारी प्रेणा है। हमारा संबीदान ही हमारा संकल्प है। इस प्रेणा इस संकल्प की सबसे स्वेश्ट प्रतिनिदी अगर कोई है तो यह हमारी संसद है। और यह संसद देश की जिस सम्रिद्र संस्कृति का प्रतिनिदी तो करती है। उसका उद्गोश करती है शेते निपद्य मानस्य चराती चर्त भगह चरईवेती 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 जो रुख जाता है उसका भाग्य भी रुख जाता है। लेकिन जो चलता रहता है उसी का भाग्य आगे बढ़ता है बुलन्दियों को चुपता है। और इसलिए चलते रहो चलते रहो गुलामे के बाद हमारे भारत में बहुत कुछ खोकर अपनी नई यात्रा शुरू की थी। वो यात्रा कितने ही उतार चड़ाओं से होते हुए, कितनी ही चुनोतियों को पार करते हुए, आजहादी के अमरितकाल में प्रवेश कर चुकी है। आजहादी के अमरितकाल दिरासत को सहेते हुए, विकास के नए आयाम गड़ने का अमरितकाल है। आजहादी के अमरितकाल देश को नई दिशा देने का अमरितकाल है। आजहादी के अमरितकाल अनंत सपनों को, असंख्या कांख्यां को पूरा करने का अमरितकाल है। इस अमरितकाल का अवान है, मुक्त मात्र भूमि को नभीन पान चाहिए। नवीन पर्व के लिए नवीन प्राण चाहिए मुक्त गीत हो रहा नवीन राग चाहिए नवीन पर्व के लिए नवीन प्राण चाहिए और इसलिए भारत के भविश्य को उज्वल बनाने वाली इस कार्यस्थली को भी उतना ही नवीन होना चाहिए आधुनिक होना चाहिए साथियों एक समय था है जब भारत दुनिया के सबसे समर्द और वैभवशाली राष्ट्रों में गिना जाता था भारत के नगरों से लेकर महलों तक भारत के मंदिरों से लेकर मुर्तियों तक भारत का वास्तू भारत की विशेजग्यता का उद्गोश करता था शिंदू सब्यता के नगर नियोजन से लेकर मौर्य कानिन स्तब्व और तुपों तक चोल शासकों के बनाए भद्व मंदिरों से लेकर जलाशयों और बड़े बांधों तक भारत का कौशल विश्व भर्थ से आने वाली यात्रियों को हैरान कर देता था लेकिन सैकड़ों साल की गुलामी ने हमसे हमारा एक गौरव छीन लिया एक ऐसा भी समय आ गया जब हम दूसरे देशों में हुए निर्मार को देखकर मुग्द होने लग गए 21 वी सदी का नया भारत बुलंद होसले से बरा हुआ भारत अब गुलामी की उस सोच को पीछे छोड़ रहा है आज भारत प्राचीन कला के उस गवरोशाली धारा को एक बार फीर अपनी तरफ मोड रहा है और संसत की ये नई मारत इस प्रयास का जीवन्त प्रतीक बनी है आज नए संसत भावन को देखकर हर भारतिय गवरोव से भरा हुआ है इस भावन में दिरासद भी है वास्तु भी है इसमें कला भी है कौशल भी है इसमें संस्कृती भी है और संविधान के स्वर भी है आप देख रहे हैं कि लोग सभा का आमत्रिक हिस्सा यहां भी देखिए यहां भी देखिए राष्ट्य पच्छी मोर पर आधारी थै राजसभा का आंत्रिक हिस्सा राष्ट्य फूर कमल पर आधारी थै और संसत के प्रांगन में हमारा राष्ट्य व्रुक्ष बर्गद भी है हमारे देश के अलग-अलग हिस्सों की जो विवितता है इस दय भवन ने उन सब को समाहित किया है इसमें राजस्थान से लाए गए गरनाईट और बल्वा पत्थर लगाए गए हैं यह जो लकडी का काम आप देख रहे हैं न वो महराष्टर से आई है यूपी में बदोही के कार्युगरों ने इसके लिए अपने हाथ से कालिनों को बूना है एक तरह से इस भावन के कण कण में हमें एक भारत स्रेष्ट भारत की भावना के दर्शन हुए साथियों संसत के पुराने भावन में सभी के लिए अपने कार्यों को पूरा करना कितना मुश्किल हो रहा था यह हम सभी जानते हैं कि टेक्नोलोजी से जुड़ी समस्याएं थी बैठने की जगह से जुड़ी चुनवती थी इसलिए ही बीते डेड़ दो दसकों से यह चर्चा लगातार हो रही थी कि देश को एक नए संसत भवन की आवशकता है और हमें ये भी देखना होगा कि आने वाले समय में सीटों की संख्या बढ़ेगी सांसतों की संख्या बढ़ेगी वो लोग कहां बैठते हैं और इसलिए ये समय की मांग थी कि सांसत की नई इमारत का निर्मान किया जाए और मुझे खुशी है कि भगवे इमारत आधुनिक सुविधाओं से पूरी तरह लेश आए आप देख रहे हैं कि इस समय भी इस हॉल में सूरज का प्रकाश सीधे आ रहा है बिजली कम से कम खर्च हो हर तरब लेटेस टेकनोलोजी वाले गैजेट्स हो इन सभी का इसमें पूरा ध्यान रखा गया है साथियों आज सुबह ही मैं इस संसद भवन को बनाने वाले स्रमिकों के एक समू से मिला हूँ इस संसद भवन ने करीब साथ हजार साथ हजार स्रमिकों को रोजगार देने का भी काम किया है उन्होंने इस नई इमारत के लिए अपना पसीना बाहाया है मुझे खुशी है कि इनके स्रम को समर्पित एक डिजिटल गैलेरी भी संसद में बनाई गई है और विश्व में साइड ये पहली बार हुआ होगा संसद के निर्मान में अब उनका योगदान भी अमर हो गया है साथियों कोई भी एक्सपर्ट अगर पिछले नव वर्षों का आकलन करे तो पाएगा कि ये नव साल भारत में नव निर्मान के रहे हैं गरीब कल्यान के रहे आज हमें संसद की नई इमारत के निर्मान का गर्व है तो मुझे पिछले नव साल में गरीबों के चार करोर घर बनने का भी संतोष है आज जब हम इस भव्य इमारत को देखकर अपना सर उचा कर रहे हैं तो मुझे पिछले नव साल में बने ग्यारा करोड सोचालयों का भी संतोष है जिनोंने महिलाओं की गरीमा की रक्षा की उनका सर उचा कर दिया आज जब हम इस संसत भवन में सुविधाओं की बात कर रहे हैं तो मुझे संतोष है कि पिछले नव साल में हमने गावों को जोडने के लिए चार लाग किलोमिटर से भी जादा सडकों का निर्मान किया आज जब हम इस इको फ्रेंडली इमारत को देख कर खुश है तो मुझे संतोष है कि हमने पानी की एक एक बुंद बचाने के लिए पच्चास हजार से जादा अमरुत सरोवरों का निर्मान किया है आज जब हम इस नए संसच भवन की लोग सभा और राज सभा को देख कर उत्सों मना रहे हैं तो मुझे संतोष है कि हमने देश में तीस हजार से जादा नए पंचायत भवन भी मनाए है यानि पंचायत भवन से लेकर संसच भवन तक हमारी निष्टा एक ही है हमारी प्रेणा एक रही देश का विकास देश के लोगों का विकास साथियों आपको ध्यान होगा पंद्रा अगस को लाल कीले से मैंने कहा था यही समय है सही समय है हर देश के इतिहास में ऐसा समय आता है जब देश की चेतना नए सिरे से जागरत होती है भारत में आजादी के 25 साल पहले 47 के पहले 25 साल जियात कीजिए आजादी के 25 साल पहले ऐसा ही समय आया था गांदी जी के असयोग अंदोलन ने पुरे देश को एक विश्वास से भर दिया था गांदी जी ने स्वराज के संकल्प से हर भारत मासी को जोड दिया था यह वो दोर था जब हर भारतिय आजादी के लिए जी जान से जुड गया था इसका नतीजा हमने 1947 में भारत की आजादी के तौर पर देखा आजादी का यह अमरित काल भी भारत के इतिहास का ऐसा ही पड़ाव है आज से पतीस साल बाद भारत अपनी आजादी के सो वर्स पूरे करेगा हमारे पास भी पचीस वर्स का अमरित काल खंड है इन पचीस वर्सों में हमें मिलकर भारत को विक्सित राष्ट बनाना है लक्ष बड़ा है लक्ष कठीन भी है लेकिन हर देश्वासी को आज इसके लिए जी जान से जुटनाई है नए प्रन लेने है नए संकल्प लेने है नए गति पकड़नी है और इतियाद गवा है कि हम भारतियों का विश्वास सिर्फ भारत तक ही सिमित नहीं रहता है हमारी आजादी की लड़ाई ने दुनिया के बहुत सारे देशों में उस समय एक नई चेतना जागरत कर दी थी हमारी आजादी की लड़ाई से भारत तो आजाद हुआ ही साथ ही कई देश आजादी की राह पर चल पड़े भारत के विश्वास ने दूसरे देशों को दूसरे देशों के विश्वास को सहारा दिया था और इसलिए भारत जैसा विविद्धता से भरा देश इतनी बड़ी आबादी वाला देश इतनी सारी चुरोंतियों से लड़ने वाला देश जब एक विश्वास के साथ आगे बढ़ता है तो इससे दुनिया के अनेक देशों को प्रेरना भी मिलती है भारत की हर सफलता आने वाले दिनों में दुनिया के अलग-अलग भूभाग में अलग-अलग देशों की सफलता के रूप में प्रेरना का कारण बनने वाली है आज़ेदी भारत तेजी से गरीबी दूर करता है तो ये कई देशों को गरीबी से बाहर आने की प्रेरना भी देता है भारत का विक्सित होने का संकल्प कई और देशों का संबल बनेगा इसलिए भारत की जिम्बेदारी और बड़ी हो जाती है और साथियों सफलता की पहली शर्ट सफलता की पहली शर्ट सफल होने का विश्वास ही होती है ये नया संसद भावन इस विश्वास को नई बुलंदी देने वाला है ये विक्सित भारत के निर्मान में हम सभी के लिए नई प्रेरना बनेगा ये संसद भावन हर भारती के कर्तब यभाव को जागरित करेगा मुझे विश्वास है इस संसद में जो जन प्रतिनीती बैठेंगे वे नई प्रेरना के साथ लोग तंत्र को नई दिशा देने का प्यास करेंगे हमें नेशन फस्की भावना से आगे बढ़ना होगा इदम राष्ट्राय इदम नवबार हमें कर्तब्यपत को सर्वों परी रखना होगा कर्तव्यम एव कर्तव्यम और कर्तव्यम नकर्तव्यम हमें अपने व्यवार चे उदाहन प्रस्तुत करना होगा यद यदा चरती स्रेष्ट हो तत देव इतरोजन हो हमें निरंतर खुद में सुधार करते रहना होगा हमें अपने नए रास्ते खुद बनाने होगे हमें खुद को खपाना होगा तपाना होगा हमें लोग कल्यान को ही अपना जीवन मंत्र बनाना होगा लोकहितम ममकरनेयम जब सौंसत के इस नए भवन में हम अपने दाइत्वों का इमानदारी से निर्वहन करेंगे तो देश वास्यों को भी नए प्रेना मिलेगे साथियों दुनिया के सबसे बड़े लोक्तंत्र को यह नई संसत एक नई उर्जा और नई मजबूती प्तदान करेंगी हमारे स्थ्रमिकों ने अपने पसीने से इस संसत भवन को इतना भव्य बना दिया है अब हम सभी संसतों का दाइत्व है कि इसे अपने समर्पन से और जादा दिव्य बनाएंगे एक राष्ट के रुप में हम सभी 140 करोर भार्तियों का संकल्प ही इस नई संसत की प्राण प्रतिष्टा है यहां होने वाला हर निर्णे आने वाली सद्यों को सजाने संवारने वाला है यहां होने वाला हर निर्णे आने वाली पीडियों को ससक्त करने वाला होगा यहां होने वाला हर निर्णे भारत के उज्विस बविश्य का आधार बनेगा गरीब दलीद पिछणा आदिवासी दिम्यां समाज के हर वंचित परिवार के ससक्त करन का वंचितों को वरियता का रास्ता यहीं से गुजरता है इस नए संसत भवन की हर हीट हर दिवार इसका काण काण गरीब के कल्याण के लिए समर्पी था अगले पचीस वर्षों में संसत के इस नए भवन में बनने वाले नए कानून भारत को विक्सित भारत बनाएंगे इस संसत में बनने वाले कानून भारत को गरीबी से बाहर निकालने में मदद करेंगे इस संसत में बनने वाले कानून देश की युवाओं के लिए महलाओं के लिए नए अवसरों का निर्मान करेंगे मुझे विश्वास है समसद का ये नया भवन नए भारत के स्रजन का आधार बनेगा एक सम्रुद्य ससक्त और विक्सित भारत निती न्याय सत्य मर्यादा और कर्तव्य पत्पर और ससक्त होकर चलने वाला भारत मैं समस्त भारत वासियों को नए संसद भवन की फिर से बहुत बहुत बढ़ाई देता है दन्यवाद